हेलो दोस्तों, आज देखेंगे अपन square and square root and cube and cube root. ठीक है जी दोस्तों, तो जिसमें देखेंगे अपन वर्गमूल एवं घनमूल दोनों पर आधारित प्रश्न देखेंगे। तो देखिए इसमें क्या दिया है, घनमूल में दिया है अंडर रूट थ्री और वर्गमूल में दिया है स्क्वायर। तो अपन सिक्सटी फोर को कैसे डिफाइन कर सकते हैं जी? हम्म, सिक्सटी फोर को कैसे डिफाइन कर सकते हैं? आठ अट्ठे चौंसठ होता है। तो देखिए इसमें कितना दिया है, one two three four five six, तो इसको zero point zero zero eight लिख सकते हैं और मल्टीप्लाई करेंगे जीरो पॉइंट जीरो एट, तब क्या आता है हमारा zero point zero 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 sixty four आता है। ठीक है, तो ए, ए वन टाइम हुआ, ए वन टाइम हुआ और दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो इसको ऐसे लिख सकते हैं क्या, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो एट। ठीक है दोस्तों, और क्या लिखेंगे इसमें मल्टीप्लाई करेंगे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो एट, तो वन टाइम इसमें बाहर निकल जाएगा तो क्या बचेगा हमारे पास जी, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो एट। अब देखिए ज़ीरो पॉइंट एट कैसे आता है, तो टू का मल्टीप्लाई अगर ज़ीरो पॉइंट टू का मल्टीप्लाई ज़ीरो पॉइंट टू का मल्टीप्लाई और ज़ीरो पॉइंट टू का मल्टीप्लाई करेंगे तब जाके ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो एट आता है। तो इसमें कितने टाइम्स हो गया जी, थ्री टाइम्स हो गया। तो देखिए zero point two multiply zero point two multiply zero point two, अब अंडर रूट क्यूब में है, क्यूब रूट निकाल रहे हैं ना अपन, तो वन टाइम एक बाहर निकलेगा तो क्या आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट टू, हमारा ये आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, फिर अगला क्वेश्चन देखिए। अब देखिए यहाँ पे दिया है SquareRoot में दिया है, पहले दिया है zero point zero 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 seven two nine दिया है, तो zero point zero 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 seven two nine इसको कैसे लिख सकते हैं जी अपन, हम्म तो इसको कैसे लिख सकते हैं, तो zero point zero two seven multiply zero point two seven multiply करेंगे तो zero point zero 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 seven two nine आएगा। तो इसमें रख दें क्या जी, zero point zero two seven multiply zero point two seven. ठीक है दोस्तों, तो वन टाइम बाहर निकलेगा इसमें से, SquareRoot है तो क्या आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू सेवन हो जाएगा, और एक क्यूब रूट में आ गया। ठीक है, अब फिर आ, अब इसको कैसे तोड़ेंगे, अब बात आती है इसमें, तो अब देखिए ज़ीरो पॉइंट थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे थ्री टाइम्स तो ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी सेवन आएगा जी, zero point zero twenty seven आएगा, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ट्वेंटी सेवन आएगा। तो इसमें रखें क्या, तो एक क्यूब रूट है तो zero point three multiply zero point three multiply zero point three, तब वन टाइम बाहर निकलेगा, तो वन टाइम बाहर निकलेगा तो ज़ीरो पॉइंट थ्री, ये हमारा क्या हो जाएगा जी, आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, फिर अगला क्वेश्चन देखिए।
अब बात आती है two six two one double four, ये किसका Square होता है जी? हम्म zero point two six two one double four, ये किसका Square होता है जी? हम्म तो जीरो पॉइंट सिक्सटी फोर का होता है। मल्टीप्लाई अगर टू टाइम्स करते हैं तो ठीक है, थ्री टाइम्स करते हैं तो Cube है ना, तो थ्री टाइम्स कर, करते हैं तो आएगा, ठीक है, सिक्सटी फोर का। तब देखिए यहाँ पे अपन रख दें क्या जी इसको, zero point six four multiply zero point six four zero point six four, ठीक है दोस्तों। तो फिर इसमें क्या होगा, वन टाइम में बाहर निकल जाएगा, तो हमारे पास क्या बचेगा जी, जीरो पॉइंट सिक्स फोर बचेगा। अब सिक्सटी फोर कैसे है उसको वो कर सकते हैं जी, तो अगर इसको देखेंगे तो जीरो पॉइंट एट का मल्टीप्लाई टू टाइम्स करेंगे तब आता है जीरो पॉइंट सिक्सटी फोर। तो अब इसमें रख के देखें क्या, zero point eight zero point eight, तो वन टाइम में बाहर निकल जाता है, तो क्या आ जाएगा जी हमारे जीरो पॉइंट एट क्या होगा, आंसर होगा। हम्म फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए Cube root में, SquareRoot के अंदर Cube root दिया हुआ है। Cube root में क्या दिया है, zero point zero one five six two five, ये किसका Square होता है जी? हम्म तो ट्वेंटी फाइव का Cube होता है क्या ये? हम्म तो देखिए zero point zero one two one five six two five ये किसका होता है, zero point two five multiply zero point two five multiply zero point two five. तो इसमें रख दें क्या जी? हम्म तो इसमें रख देंगे तो देखिए क्या होगा, ये Cube root है तो zero point two five multiply zero point two five multiply zero point two five, तो इसमें क्या होगा, वन टाइम बाहर निकल जाएगा, Cube root है तो, तब क्या आ जाएगा, जीरो पॉइंट टू फाइव आ जाएगा। अब जीरो पॉइंट टू फाइव को क्या लिख सकते हैं, जीरो पॉइंट फाइव मल्टीप्लाई क्या लिख सकते हैं, zero point five multiply zero point five रख सकते हैं। तो देखिए अब इसमें रख दें क्या, zero point five multiply zero point five हो जाएगा, तब क्या हो जाएगा, जीरो पॉइंट फाइव बाहर निकल जाएगा हमारा, तभी हमारा जीरो पॉइंट फाइव आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन। अब देखिए दिया हुआ है अंडर रूट में दिया है zero point one two one, तो वन टू वन को कैसे लिख सकते हैं जी, तो देखिए zero point eleven multiply zero point eleven का करेंगे तब कितना आता है जी हमारे पास, हम्म हम्म जल्दी बताइए कितना आता है।
तो ऐसे मल्टीप्लाई को कैसे करते हैं जी? हम्म तो देखिए ऐसे टाइप का अगर मल्टीप्लाई रहे तो वन से वन का होगा तो क्या हो जाएगा, वन होगा, वन का वन से होगा तो वन होगा। अब ठीक है, वन क्रॉस ले लेंगे, वन का वन से करेंगे तो वन आएगा, वन का वन से करेंगे तो वन आएगा, और जीरो से करेंगे तो कुछ नहीं होगा। वन टू और वन कितने टाइम से है, वन दो तीन चार, एक दो तीन चार, तो ये चार टाइम में ऐसा आ रहा है, तो इसमें और पॉइंट लगेंगे। तो इसको देखेंगे अगर लगभग निकालेंगे अपन तो जीरो पॉइंट थ्री फाइव के समथिंग आएगा आंसर। ठीक है दोस्तों, फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो zero point zero six two five किसका होता है जी? हम्म तो देखिए सिक्स टू फाइव तो अपन जानते हैं, ट्वेंटी फाइव का मल्टीप्लाई अगर ट्वेंटी फाइव से करते हैं तो सिक्स सिक्स टू फाइव आता है। तो अब इसमें देखिए एक दो तीन चार, तो अपने को एक दो तीन चार, तो ये दोनों में पॉइंट लगा दीजिए। तो जीरो पॉइंट टू फाइव का मल्टीप्लाई जीरो पॉइंट टू फाइव से करेंगे तो क्या होगा, zero point zero six two five आएगा। तब देखिए यहाँ पे zero point two five multiply zero point two five multiply, तो अब क्या आ जाएगा जी, जीरो पॉइंट टू फाइव इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, फिर अगला क्वेश्चन देखिए, zero point zero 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 four two one, four two one किसका होता है जी, फोर फोर वन, तो ये ट्वेंटी वन का होता है। तो ट्वेंटी वन का मल्टीप्लाई अगर देखिए इस तरीके से करें तो ये देखिए one two three four five six, तो अपन इसको कर सकते हैं क्या, यहाँ पे देखिए तो zero point zero two one multiply zero point zero two one, तब क्या आएगा, zero point zero zero four four one आ जाएगा। तब देखेंगे तो कब क्या आ जाएगा, जीरो पॉइंट जीरो टू वन और आ जाएगा जीरो पॉइंट जीरो टू वन। तो वन टाइम बाहर निकलेगा तो क्या आ जाएगा जी, हमारा answer zero point zero two one आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये वाला दोस्तों आपके लिए होमवर्क रहेगा, इसको कमेंट करके बताइएगा कि इसका आंसर क्या आएगा। ठीक है दोस्तों, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं दोस्तों, अगर पसंद आया हो तो।